नमस्कार, मैं हूं डीपी पांडे और आप देख रहे हैं Janhit India. राजकीय मेडिकल कॉलेज आजमगढ़ में रीढ़ की हड्डी का हुआ सफल ऑपरेशन। 16 वर्षीय अलका को मिली नई जिंदगी। जनपद मऊ की रहने वाली अलका, जिसे स्पाइन थी, खड़ी नहीं हो सकती थी, उसकी रीढ़ की हड्डी में पस था, पैरों में ताकत नहीं थी, जिसको सर्जरी के जरिए ठीक किया है राजकीय मेडिकल कॉलेज आजमगढ़ के डॉक्टर प्रोफेसर अनिल कुमार राय ने।
रीढ़ की हड्डी के ऑपरेशन आप यहाँ पीजीआई में अभी तक नहीं होते थे और ये लड़की को ट्यूबरक्लोसिस थी स्पाइन की और रीढ़ की हड्डी में पस था और पैरों में ताकत ख़त्म हो रही थी।
जी। जी, जी। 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 जी।
तो ऐसे केसेस में ऑपरेशन करना बड़ा ज़रूरी हो जाता है।
जी।
तो हम लोगों ने इसके बैक का ऑपरेशन किया।
जी।
Dorsal vertebra D nine and ten में पस था, उसको डिकम्प्रेस किया, पेडिकल स्क्रूज लगाए गए, जिसके कारण दर्द तो तुरंत ही खत्म हो जाता है बहत्तर घंटे बाद, लेकिन परमात्मा की दया से इसके पैरों में ताकत भी आ गई है, जो आपने देखा अभी खड़ा होते हुए इसको।
जी। जी। जी।
इसके पहले ये खड़ी नहीं हो सकती थी, अब ये खड़ी हो रही है और एक महीना होते होते चलने भी लगेगी, टीबी की दवाएं चलती रहेंगी।
जी।
तो ये सर्जरी, ये तीसरी सर्जरी यहाँ पर हुई है पीजीआई में।
जी।
हालांकि काफ़ी असुविधाएं हैं, लेकिन उसको धीरे-धीरे विकसित किया जा रहा है और पेशेंट को लिटाने के लिए प्रॉपर टेबल, प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट्स और प्रॉपर न्यूरो मॉनिटर, मोन स्कैल्पल, ये तो काफ़ी आगे की चीज़ें हैं, बट बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स की मदद से और कुछ इंस्ट्रूमेंट्स हायर करके हम लोगों ने ये ऑपरेशन किया और ये ठीक है।
ठीक। कितने दिनों से सर कार्यरत है आप यहाँ?
हम जुलाई 2022 से शासन ने मेरे को भेजा यहाँ।
जी, इससे पूर्व कहाँ थे सर?
इसके पहले मैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय में ऑर्थोपेडिक्स का प्रोफेसर था और ऑर्थोपेडिक्स डिपार्टमेंट का विभागाध्यक्ष भी था।
पूरा नाम सर आपका?
अनिल कुमार राय। अनिल कुमार राय जी।
क्या नाम है बेटा?
अलका।
क्या महसूस कर रही हो? ठीक हो? पहले से बेहतर हो?
यस।
डॉक्टर साहब को धन्यवाद दे रही हो?
हाँ।
चलो खुश है बच्ची, धन्यवाद सर।
अच्छा।
Thank you sir.
Azamgarh में स्थित राजकीय मेडिकल कॉलेज, जिसे मिनी पीजीआई के रूप में जाना जाता है, यह मेडिकल कॉलेज चक्रपानपुर, जो जनपद मुख्यालय से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर बना है।
जब से यह मेडिकल कॉलेज बना है, तब से इसमें कोई स्पाइनल सर्जरी, घुटने का जोड़, कुल्हा का ऑपरेशन नहीं हुआ था। लेकिन काशी हिंदू विश्वविद्यालय के अस्थि रोग विभाग के पूर्व विभागाध्यक्ष प्रोफेसर अनिल कुमार राय के जुलाई 2022 में आने के बाद इस मेडिकल कॉलेज में हड्डी रोग से संबंधित सारे शल्य चिकित्सा शुरू हो गई है। यह आजमगढ़ के लिए एक बड़ी बात है, क्योंकि आम लोगों को अपने मरीज को लेकर जनपद के बाहर जाकर दूसरे जनपद में इलाज कराना पड़ता था और यह उपकरण केवल विदेशों में उपलब्ध था। प्रोफेसर अनिल कुमार राय विख्यात अस्थि रोग विशेषज्ञ हैं। प्रोफेसर राय आजमगढ़ के लालगंज के मधोपुर धरांग के मूल निवासी हैं। उनका अपने जनपद से लगाव उन्हें आजमगढ़ खींच लाया और उन्होंने अपने को यहाँ सेवा देने के लिए राजकीय मेडिकल कॉलेज आजमगढ़ से जोड़ लिया। शासन की मंशा के अनुरूप अपर मुख्य सचिव चिकित्सा शिक्षा आलोक कुमार द्वारा प्रदेश की समस्त मेडिकल कॉलेजों को अत्याधुनिक चिकित्सा उपलब्ध कराने के निमित्त प्रोफेसर अनिल कुमार राय को मिनी पीजीआई आज़मगढ़ में तैनात किया गया है। प्रोफेसर अनिल कुमार राय न केवल मरीजों को देखेंगे, बल्कि आर्थो के चिकित्सकों को आधुनिक शल्य चिकित्सा का प्रशिक्षण भी देंगे। प्रोफेसर अनिल कुमार राय पहले डॉक्टर हैं जिन्होंने घुटने और कूल्हे के जोड़ का बाईपोलर वर्ष 2003 में ईजाद किया है एवं वर्ष 2008 में पेटेंट हो गया। इस प्रकार का भारत का यह पहला पेटेंट है जो विदेशों की तुलना में 20 गुना सस्ता और उसकी लाइफ ढाई गुना ज़्यादा है। उनकी पहचान बीएचयू डिवाइस के रूप में है, जिसका बीएचयू के ट्रामा सेंटर सहित पूर्वांचल के दर्जनों जिलों में प्रयोग हो रहा है। इस नई जोड़ बाईपोलर से अब तक साढ़े चार हजार सफल ऑपरेशन हो चुके हैं। प्रोफेसर राय ने मीडिया से वार्ता करते हुए कहा कि यह ऑपरेशन सीमित संसाधनों से पूर्ण किया गया है, जबकि इस ऑपरेशन के लिए bone scalpel knife, neuromonitor, spinal instruments जैसे उपकरण की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जो इस संस्थान में नहीं है, जिसे बाहर से रेंट पर संस्था के प्रधानाचार्य डॉक्टर आर पी शर्मा द्वारा उपलब्ध कराया जा रहा है। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि परेशान लोग इस सुविधा का लाभ ले सकें।